हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आज मैं बात करने वाली हूँ दाद, खाज, खुजली के बारे में। बहुत सारे लोग आजकल इस समस्या से परेशान हैं। इसको Fungalinfection भी कहते हैं। अगर हम लोकल ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करते हैं, जिम जाते हैं, स्विमिंग पूल का इस्तेमाल करते हैं, पब्लिक टॉयलेट का इस्तेमाल करते हैं, तो बहुत सारे लोगों के कांटेक्ट में आते हैं, जिससे कि इन्फेक्शन का खतरा रहता है और ये बीमारी फैलता है। इसके अलावा अगर हम अपने शरीर को साफ़ नहीं रखते हैं तो उस जगह पर दाद, खाज, खुजली की समस्या हो जाती है, Fungalinfection हो जाता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है। इसका रोकथाम ज़रूरी है, नहीं तो फिर ये फैलता चला जाता है और आपके परिवार में आपके साथ जो भी रहते हैं उनको भी होने का खतरा रहता है। आज मैं बात करने वाली हूँ एक ऐसे एंटीबैक्टीरियल सोप के बारे में जो कि इसको जड़ से ख़त्म करेगा, दाद, खाज, खुजली और Fungalinfection को दोबारा होने से रोकेगा। अगर आप इसका इस्तेमाल रेगुलर करते हैं तो ये दाद, खाज, खुजली को जड़ से ख़त्म करता है और दोबारा नहीं होता है। एक और चीज़, अगर आपको कभी भी इन्फेक्शन हो जाए तो उसको खुजाना नहीं चाहिए। तो मैं बात कर रही हूँ Dabur sanitize germ protection soap के बारे में, जो कि सिर्फ टेन रुपीज़ का है। वैसे इसका बड़ा पैक भी आपको मार्केट में मिल जाएगा। ये एंटीबैक्टीरियल सोप है। इसका इस्तेमाल बॉडी से ओडर को रिमूव करता है, अनसीन जर्म से प्रोटेक्ट करता है। इसका इस्तेमाल जिद्दी खुजली, दाद, खाज,पसीने की खुजली एक बार में ख़त्म करता है। खासकर बरसात के मौसम में Fungalinfection से बचने के लिए, बैक्टीरियल इन्फेक्शन से बचने के लिए इसका इस्तेमाल करना ही चाहिए। बहुत लोग कमेंट्स में लिखते हैं कि हमारे पसीने की स्मेल बहुत ज़्यादा ख़राब है, क्या करें। तो मैं आप लोगों को बोलूँगी कि आप इसका इस्तेमाल करके देखिए, कंटिन्यू इस्तेमाल करके देखिए, पसीने की स्मेल ख़त्म हो जाएगी। आप खुद कमेंट करके मुझे बताएंगे। तो दाद, खाज,खुजली, Fungalinfection के लिए रामबाण है। अगर समस्या ज़्यादा हो तो फिर डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो। कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और सब्सक्राइब करने के बाद एक घंटी का बटन आएगा, उसको भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल पाए। Thank you, bye bye, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।